कह रहे कि जो लोग परमेश्वर से प्रेम रखते हैं उनके लिए सब बातें मिलकर भलाई ही को उत्पन्न करती है। अब हो सकता है कोई परमेश्वर से प्यार नहीं करता, परमेश्वर का प्रेमी नहीं है, हो सकता है वो परमेश्वर का विरोधी है, हो सकता है वो परमेश्वर में है पर परमेश्वर का स्वार्थी है। उनके लिए सारी बातें मिलकर भलाई को उत्पन्न नहीं करेंगी। उनके जीवन में तो शैतान ने काम करना ही है। उनके जीवन में परमेश्वर शैतान को काम करने से रिस्ट्रिक्ट नहीं करेगा, उनके ऊपर इंसानी वारों को आने से परमेश्वर नहीं रोकेगा। पर यहां लिखा है जो उसके प्रेमी हैं, जो निस्वार्थ उसके पीछे चल रहे हैं, जो उससे प्रेम के लिए, उसके प्रेम के लिए उसके पीछे चल रहे हैं, उनकी लाइफ में, उनके जीवन में सारी बातें मिलकर के भलाई को उत्पन्न कर देती हैं। बोलो हालेलुया। तो अब आप अपने आप को देखो क्या कि आपके अंदर परमेश्वर के लिए स्वार्थ है या प्रेम है। अगर स्वार्थ है तो भलाई नहीं है, ये पहली देख लो। अगर अब प्रेम है आपके मन में परमेश्वर के लिए तो आप भलाई देखोगे अपने जीवन में, ये तय है। जो परमेश्वर है, मेरी बात सुनो ध्यान से, प्रेम का सिस्टम, प्यार का सिस्टम समझ लो। प्रार्थनाओं का तहत, आपकी मेहनत के तहत परमेश्वर आपके जीवन में काम नहीं करता। सुनो, आपकी प्रार्थना की मेहनत के अनुसार परमेश्वर जीवन में काम नहीं करता। वो प्रार्थनाओं को सुन रहा है, एकत्रित कर रहा है, ये साफ है। परमेश्वर काम करता है जीवन में प्रेम के तहत, प्यार के तहत। अगर आपके मन में प्रेम परमेश्वर के लिए है तो मन से निकली हुई प्रार्थनाओं का उत्तर आ जाएगा। मन में बोला हुआ मांगा हुआ हो जाएगा, मिल जाएगा, हो जाएगा अगर प्रेम है तो। कुछ लोगों को लगता है कि हमारी मेहनत जो है, जो मैं परमेश्वर के लिए ज्यादा से ज्यादा कर रहा हूं, वो परमेश्वर को प्रभावित कर देता है। वो मेहनत परमेश्वर को प्रभावित तब करेगी अगर आपके अंदर परमेश्वर के लिए प्रेम है। अब आप सोचेंगे मेहनत तो वही करते हैं जिनके अंदर प्रेम है। नहीं, कुछ लोग ऐसा सोचते हैं हम परमेश्वर को ऑब्लाइज कर लेंगे, परमेश्वर को अपना कर्जदार बना लेंगे। कुछ लोग ऐसा सोचते हैं कि हम परमेश्वर को फोर्स कर लेंगे। मैं उन लोगों के लिए बात बोल रहा हूं, फोर्स करने से कुछ नहीं होगा।
जोर जोर से रो लिया, जोर जोर से गिड़गिड़ा लिया, पर मन में वचन परमेश्वर का प्यार नहीं है, परमेश्वर के लिए प्यार नहीं है, तो नहीं होगा। आज अपने मन से सारा का सारा स्वार्थ निकाल दो और परमेश्वर को ऐसा समर्पित कर दो अपने आप को, अपने जीवन को, ये बोलते ये सोचते हमेशा के लिए क्या कि परमेश्वर तू मेरी प्रार्थना सुने ना सुने, मैं तेरे ही पीछे चलूंगा। तू मेरे जीवन में कुछ कर या ना कर, मैं तेरा ही हूं, तेरा ही रहूंगा। परमेश्वर को कह दो, ऐसे सौंप दो अपने आप को, समर्पित कर दो अपने आप को कि परमेश्वर मुझे कुछ मिले ना मिले, मैं तेरे लिए सब कुछ करूंगा। और फिर देखो सारी बातें मिल करके भलाई दिखाएंगी ही दिखाएंगी। पर जो प्रेमी है, मैं परमेश्वर से प्यार करता हूं, ये बोलने से ये सिद्ध नहीं होगा कि मैं प्यार करता हूं। मेरे जीवन में मैं मुश्किलों में, कठिनाइयों में, बड़े बड़े संघर्षों में भी जो परमेश्वर की महिमा में बना रहता हूं, इससे पता लगता है कि मैं परमेश्वर का प्रेमी हूं, मैं परमेश्वर से प्यार करती हूं जी। ये बात बोलने से पता नहीं लगता कि वो जन, वो बहन परमेश्वर से प्यार करती है नहीं। अरे अभी कुछ मिल नहीं रहा, अभी जीवन में कोई गवाही नहीं बनी, फिर भी हर संडे चर्च में आ रहे हैं और लोगों को भी ला रहे हैं, बीज भी बो रहे हैं। इससे पता लगता है कि प्यार है या नहीं। तो प्रेम के तहत ही सारा कुछ होना है। सबसे पहले प्रेम है, सबसे बढ़कर प्रेम है, क्योंकि परमेश्वर आपसे प्रेम करता है तो पहले आपके अंदर प्रेम प्यार देखना चाहता है। क्योंकि ये बात सुन लो, जिसके अंदर परमेश्वर के लिए प्रेम आ गया, प्यार आ गया, वो अपने आप ही फिर सारा कुछ करेगा, उसको कुछ बोलने की बताने की जरूरत पड़ेगी नहीं।